एक संगिठन जो ठीक एक साल पहले आजी की तारीक के दिन खड़ा हुआ था और ये संगिठन गौतम बुधनगर जिले में एक योवा ने खड़ा किया था जिस योगा का नाम था अमन ठाकुर आज उसी संगिठन का यहां इस्थापना दिवस समारों का कारीकर्म रखा गया है भारतिय किसान यूनियन किर्चक सक्ती के राष्टिय अध्यक्ष अमन ठाकुर हमारे साथ मौजूद है उनसे जानेंगे कि आगे संगिठन के क्या प्रात्मिकता है रहने वाली है परेशानिया कुछ नहीं आती अगर आप पूरी इमानदारी के साथ किसानों की सेवा करना चाह रहें तो मैं समझदाओं कि छेतर के किसान देश के किसान आपका सहयोग करेंगे और हमारी प्रात्मिकता रही कि हम किसानों के आवाज को पूरी मजबूती के साथ उठाने का हमने हमेशा प्रयास किया बात 64.7% की रही हो बात यहां के सडक यहां की व्यवस्था जो सरकारी अस्पताल, सरकारी इस्कूल आदी इनका सौंदरिय करन की हो पूरी मजबूती के साथ भारते किसान युवाओं के साथ उठाया है और हमें सफलता भी मिली है इस्थानिय युवाओं के रोजगार की बात हो हमने पूरी मजबूती के साथ उठाया और 40% युवाओं को रोजगार यहां की यमना प्रादिकरन और ग्रेटर नोटा प्राद हुआ है यह पहली बार है कि आपको उपर आरूप नहीं लगाए लेकिन तमाम ऐसे संगिटर ने जिन पर आरूप लगते रहें क्या कहना चाहेंगे आरूप और प्रत्यारूप उन लोगों पर लगते हैं जो पूरी स्पष्टा के साथ काम नहीं करते हैं हमारा काम है कि हम जम और काम कराने का प्रयास करते हैं मैं समझदा हूँ एक वर्षी नहीं हम पूरे जीवन इसी तरह से काया यान कारे करेंगे किसानों की आवाज को उठाते रहेंगे और उपर वाले का अगर हम पे रहमो करम रहा तो हम पे आरोप लगने का तो कोषा वाली पैदन नहीं आगे और क्या संग्ठन की मजबूती और प्रात्विक्ता रहने वाले देखे मजबूती लगातार दिन पिरते दिन संग्ठन विस्तार हो रहा है आप भी देख रहे हो करीब साथ हिंदी वासी राज्यों में हमारा संग्ठन चल रहा है इस्थापना दिवस का प्रोग्राम पूरे एक महीने चलने वाला है सभी राज्यों में ये प्रोग्राम होग और आगे की मजबूती में आपको बता देना चाहता हूं और संग्ठनों को छोड़कर इस बाहरते किसान उन्हें किर्शक सकती का लोग इससा बन रहे हैं और भी कुछ किसान उन्हें के पदादकारी हमारे साथ मौजूद है राश्टे उपात्यक से क्या कहना चाहेंगे इस अलग से ऐसा टाइटल लेके चलें जिससे की और जो संग्ठन बने हुए हैं हमारे देश में उनसे अलग हम एक ऐसा कुछ नया करने के लिए जा रहे हैं जिससे की आने वाले समय पर केवल देश में एक ही संग्ठन दीखेगा जो कि भारते किसान उन्हें कर सकती कही रूप में देखेगा और मैं यह कुछ आज हमारी स्तापनादिवस से इसको हर साल इसमें प्रक्तिकत ब्रद्री करते चलेंगे और इसको आने वाले समय में और अच्छे धूम धाम से मनाने की फिरकिरिया को आगे लेके चलेंगे देखो बड़ा खुसी का दिने किसानों के लिए हमारे लिए यहां के छेत्र की जंता के लिए क्योंकि हमने जहां किसानों की ज्यादस हमिश्या है वहाब हमने इस्तापनादिवस का आयोजन किया है और यह चेत्र जिस तरीके से हमारा संग्ठन इस चेत्र के किसानों की एक तरीकी की आत्मा बनकर आवाज उठा रहा है, इस साथ यहां के किसान बहुत खुस होंगे और हम उनके लिए आवाज उठात रहेंगे, इस तापना दिवस के लिए मैं सभी किसानों के हर्तिक सुपहमना देता हूं, अपने संक्ठन के लोगों को धन्यवाद देता हूं, यही उठनी चाहिए, इसलिए यहां के मूल निवासी, अमन टागुर जी ने और अपने साथियों के साथ मिलकर, किस्षक यूनियन, बारतिय किसान बहुत किस्षक शक्ति का एक उद्गाटिन किया, यानि एक तरह से बनाया उसको, जिससे कि सही मायने में, किसानों की आवाज, क इसलिए थापना दिवस है, यहां से हमारी तीब रगतिया और तीज होगी, और किसानों की आवाज को हम आगे उठाएएगी, आज किसानों की लड़ाई, कापी संगर्श के साथ लड़ेंगे, यही हमारा देश है, देखिए हमारा जो एक रखन है, भारतिय किसान की सब्काल Арाइब है वोत सब्सक्राइब अर्प सब्सक्राइब घरहां क 기대 हुआ है का मैंति के साथ करने न। को से दूरी करते हैं वह और नहिरी झार्टी है किसूषर सकती जो संग्ठाण है और हमारे बहुत ही महनत अब अच्छा काम कर रहा है अमन भाई बहुत अच्छा काम कर रहे हैं किसानों की आवाज उठाते रहते हैं छेतर की समस्याओं को अधकारियों के सामने रखते रहते हैं युबाउं के रोजगार के लिए वो मेहनत करते हैं और संग्ठन आज भी हमारा प्रगती पर है दिन संग्ठन विस्तार कर रहा है अमन भाई बहुत ही नेक निश्टादे काम कर से और संग्ठन के जो लोग है उनके साथ कंदे से कंदा मिला कर चलते हैं तो अमन भाई यंग हैं अभी एनरजेटिक हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इसी के साथ जैन युबाउं का संग्ठन आज इस संगिठन का इश्थापना दिवस मनाय जा रहा है केमरामेन समीर खान के साथ मोहित कार्णेश टाकुर जेवर प्रेस